नमस्ते मेरा नाम है आलोग सोती और आप देख रहें फिजिक्स पंडा भाई आलोग सोती अगर कोई याद कहें कि लॉग 6.2 की वैली निकालिए तो आप कहेंगे भाई या तो लॉग टेविल देदो या तो कैल्कुलेटर देदो नहीं दोनों नहीं मिलेगा तो कैसे निकाल आपको पूरी लॉग टेविल याद करने कोई जरुवत नहीं यह आपकी किताब में सही लिया एंची आर्टी की किमस्टी के सवाल में लॉग 6.2 तो याद क्या करना है यह बात ठीक है जब लॉग लिखा है इसका मतलब लॉग बेस 10 होता है हमें राइट और एक होता है ने लॉग बेस 10 की वैयल्याद रखनी है लॉग самой की याद करनी है तो दोरल लॉग वेस 5 याद रखनी है और लॉग बेस 10 के 7 कचेंकी वैयल्या रखनी है यह चार वैयल्यू आ को यादकर करनी है दिमाग में एक बार रख लेनी है व murmurs छाए कईसे कैसे बी लॉग हो आप निकालते चले जाएंगे उनकी वैल्यू वगेर कैल्कुलेटर या लॉप आप जानते हैं पहचानते हैं इसकी वैल्यू क्या होती है 3.010 अमाप पाइंट वू सक्षी है इसकी वैल्यू आप जानते हैं पाइंट 477 होती है इसको एट कर ली कि लॉग वेस्ट 10 5 की वी वैल्यू आपको याद है 0.69 और लॉग वेस्ट 10 के 7 की वी वैल्यू याद है जोस्तों केवल ये चार वेल्यू आपको ध्यान रखनी है जिससे कि आपका काम समाम हो जाएगा आराम से कैल्पूरिट कर लेगा आप देखिए आप पहुचे अपने सवाल के पास के लॉग 6.2 निकालिए तो आपके इसार हम इत्ता कर सकते हैं क्या कर सकते हैं कि 6.2 से इस एक बढ़ा के एक 0 लिख सकते हैं इतनी मैथमेटिक्स आती है जब डिसमल अटेगा तो बन आएगा और उसके बाद कितनी कॉंटिटिटी हो जाएंगे एक चीज़ा आप और ध्यान कर दीजिए आपका काम असाल हो जाए लॉग के तीन फार्मूले हैं इस सब बेटा हम लॉग बेस 10 की बात करें एक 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 लॉग एम इंटू एन और एक फार्मूला लॉग बेस 10 एम की पावर एन बस यह तीन बहुत सिंपल है जब आपका रेशियो है भाग दे रहे हैं तो आप जानते हैं लॉग बेस 10 एम एन हो है तो यहां प्लस हो जाएगा और जब पावर है तो पीटा पावर आगे आ जाएगी लॉग बेस 10 एन यानि कि यह जो बेसिक क्लास्टेज में आप पड़के आये थे यह आपको मजू है अब आईए देखिए यहां एम अपान एन लगा सकते हैं तो इसकी वैल्यू क्या हो हो जाएगी बिटा इसकी वैल्यू हो जाएगी लॉग 62 यानि एम माइनस लॉग एन आव यह लॉग 10 बेस्टेन अंडेड ताउदें वेल्यू आपको सिखा देते हैं इसको सीखना बहुत असान है आप जाजते हैं कि अगर किसी की भी बेस की पावर जीरो करते हैं इसी भी की वैल्यू पावर जीरो करते हैं तो वह वान हो जाता है अगर हमको इसको लॉग में चेंज करना है तो क्या करेंगे आप जानते हैं यह लॉग का बेस होता है यह आर्गुमेंट होता है और यह इसकी वैल्यू यानि अगर हम लिखेंगे तो लॉग टेबल में लॉग यह गया यह उसका अर्गुमेंट हो गया और इस आर्गुमेंट की वैल्यू कि यह यह आपकी बाद में बोले माईचा तो लॉट वेश 10 का लॉट वेश 10 का 1 या लॉट 1 में से 10 वह क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा सामने दिख रहा है अगर हम आप से कहें कि गान उगा हुगा तो यह इसका यंदि यानि सब्सक्राइब आपका सब्सक्राइब यह आपका बेस हो गया यह आपका अर्गूमेंट हो गया और उसकी यह आप जानते हैं लाग वन बेस टैन जीरो लोग टैन बेसेड इकल टु वण वं लॉग उन फोड़्य से इकल टू तो यहां से यह क्रोगा यह तो आप नरहें तो सब्सक्राइब दब सब्सक्राइब आप आप सीख गए यह संखला आप सीख चले गए इसके आगे तो नहीं करेंगे आपको आता है बस आपने का सर लॉग वेस्ट टैन लॉग वेस्ट टैन वन होता है अब पूरी पूरी समस्या आई कि गुरू 62 कैसे कल्कुलेट करेंगे बगए लाग टेविल और और कैल्कुलेट कि उसी के लिए आपको बता है था पहले कि भाई सब्सक्राइब याद रखना लॉग वेस्टेन 2.3 लॉग वेस्टेन 3.48 लॉग वेस्ट 5.69 लॉग वेस्टेन है विटा जो आपने दिखा हुगा एक लिगे लिखा होता है नेचुरल लॉग यह होता लॉग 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 लिखा रहे तो समझ लेना वेस्टेन है कैसे पैदा हो रहा है को सिक्स्टी टू और यह बात की कहना क्या चाहिए तो गुरू अगर शिक्स्टी टू को में आ जाए तो काम बन जाए तो आपने कहा आ जाएगा मैं कैसे आएगा पहले अगर 62 से अगर हम आगे बढ़ रहे हमको 64 दिखाई जे रहा है थोड़ा सा आगे बढ़े 62 से थोड़ा सा आगे बढ़ जाए तो 64 मिलना है कि इसको दो में रिप्रेजेंट करना बहुत असान नहीं दो इन्टू दो इन्टू दो दो चाल आठ शोला बद्धिस चाहुंग सट तो 64 को अगर टू में करना है यह रिपonseill हैना बहुत असान है तो आप नहीं कहरें यह तो हो गई नी? आभ देख़ी है अफ्य की और शॲूष इसको लॉग में चेंज करना तो बहुत असान है बहुत असान है बहुत असान है बहुत असान है आपने का सर 64 बरावर हो गया एक दो थीन चार पांच छे लॉग ले लिजे किसने बना किया लॉग लॉगवेश किस इन तू लॉग वेस्ट था उसको आपने किसमें कर लिया विटा शेक्स्टीपोर में चल दिया थोड़ा आगे पीछे चली रहा है और वह वरावर किसके हो गया सिक्स इंटू लॉग वेस्ट 10 का लॉग 2 आप वेस्ट 10 और इसकी वैल्यू हमने कहाता है यार इत्ता याद रखना है बहुत असानी से आपने कल लिया पाइं 30 लॉग 2 की वैल्यू कहाता है याद कर लेना और आपने क्या गया या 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 आप कह रहें कि सर हमने जो लॉग वेस्ट 10 6.2 जो सोती सर ने विदी वदाई है उससे जब कैल्कुलेट किया तो पाइंट जीरो आँए चलते हैं यह हमाई पर साइंटिफिक कैल्कुलेटर है देख रहा है बिल्कुल सही देख रहा है अन कर लिया हमने और लॉग वाला मैंने दाब लिया देखें लॉग उपर देखें दब गया कितना चाहिए था 6.2 चाहिए था देखे 6.2 भी हो गया और बरावड़ देखें किता है 5.795 यानि जब हमने इसको कैल्कुलेटर किया तो यह आ रहा है देखो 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 बिल्कुल साफ 5.795 कितना एको रेट आ लिया देखें कितना एको रेट आ लिया इसको तो आप 0.8 जिलो के आस पास लिख सकते हैं तो दोस्तों कितना आसान है किसी भी वैल्यू को लॉग को वगएर कैल्कुलेटर वगेर लॉग टेविल के याद कर लेना कितनी चीज आपको मालूमी है बेसिक है तैंत में सीखा था कि वह यह 0 पाउर 1 होती है 10 की पाउर 1 होती 100 होता 3,000 होता 10 की पाउर 4,000 हो जाएगी लॉग में कैसे कंवर्ट करेंगे के वल इतना याद रखना था लॉग 2.30 लॉग 3.48 लॉग 5.69 लॉग 7.8 यह भी यह तीन आइंटिरिया थी यह भी आपको याद है यह भी आपने 10 में ही पली थी कि वाई आपको याद है उस पॉंटिटी से कुणा कर देंगे और इधर वाली से घटा देंगे और इस तरह आप पगे लॉग टेविल के सवाल करने की तैंक्ट